आदेखो जी एह गजी अंगार कमपनी दा तंदूर ठीक है इनू मैं पिछे प्लग काता इनू करता जी ओन ते इनू मैं पूरा मैक्सिमम ते कारता एह होजेगा गरम ठीक है एदे अंदर मैं फोई लगाई है ठीक है एदे भी छुना सिता नू रोटी बना के दखानेया अच्छे फुलके तंदूरी बन देया ना मतलब मैं ता एथे आके तरस गीसी तंदूर दे फुलके अनू क्योंकि अंगार अंगार क दखानी है थोड़ा गरम हो ले फिर में ता नू बना के दखानी है अन जी इमें फुलके वेले है वला वले ठीक हम पहले हो यह निचे भी है अपा ए फुलका लवांगे यह उपर वाला टोपे ता बहुत गरम हो जानता है एदे उत्ते पहले सब तो बहले हम दालेंगे इस के उपर अच्छा यह दो बटन है वो देखो वाग सुनो इसका हानी चला हिसा यहीं पक जाता है तो फिर इसके बाद इसको हम अंदर ट्रांसफर कर देंगे ए उपर वाला जेड़ा ए ऐ खलर भी चेंज हो गया हुना सी एनू कारदांगे जी अंदर शिफ्ट ते आनल करना है अंदर शिफ्ट कारके एनू कारदांगे बांद एनू में थोड़ा जया हुन कटा दांगी नहीं में मैक्सिमम तो कटा के थोड़ा जया मीडियम वल कारदांगी और जेड़ा अगला फुल काई जी ओमेदे उत्ते पादांगी ए अंदर बनी जाएगा उपर पाक जेगा ऐसे बारी बारी चेंज कर करें तो फूलने भी लगी हो तो बहुत ही करारी और अच्छी बनती है अब इसमें आपको गुबी की अलू की पनीर की सारी तंदूर वाली रोटी सब प्रोंठे बनाएं क्योंकि मैं बहुत खूश हूँ इसको इसमें बना के हां जी ये तो इसको करेंगे बंद अब हम इस पे लगा देंगे अपना देशी घी जो भी मक्खान देशी भी बहुत करारी है रुको में ता नू ना अलब मज़े ही आ गया ये गरम बहुत है ओह देखो लेयर्स भी खुल गिया तब बढ़िया बहुत बढ़िया प्रोड़क्ट है अनू बाकी असी फुलके बाच बढ़ावागे गरम-गरम खावागे ठीक प्रोड़के झिया जीओ हुल को में दाव मिल बढ़गाओ बहुत है अजिस वी घुलके लाहँ शर्ड़के अनुलके बढ़रावे जया पनानुट गलावे जानू में जावे व्समया और मुथत है ठीको ये नावे गत्वी मैं जा बहुत है करावे छो